Hello welcome to life in layers. आज मैं आप लोगों को बताऊंगा एक ऐसी प्रॉब्लम जो हर इंसान फेस करता है, उसका सोल्यूशन क्या है और प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम पहले बता दूं, सोल्यूशन फिर बाद, फिर बाद में बताता हूं। प्रॉब्लम ये है, एडिटिंग कर रहे हो, बहुत लंबी सीक्वेंस है, बहुत सारी क्लिप्स पड़ी हुई हैं, छोटी छोटी बड़ी बड़ी क्लिप्स पड़ी हुई हैं। एडिटिंग करते वक्त आपको लगा यार ये वाला शॉट मैं शायद पहले ले चुका हूँ, ये वाला शॉट, ये वाला जो क्लिप है शायद टाइमलाइन के ऊपर आ चुका है या नहीं आया है। प्रोजेक्ट पैनल के ऊपर हो, यार ये वाली क्लिप मैंने ली नहीं, एडिटिंग कर लिया, फिर आपको ध्यान आया अरे यार एक वो शॉट भी तो था, वो टाइमलाइन के ऊपर नहीं आया है शायद, कहाँ है वो शॉट? <laughs> होता है, होता है। ये शॉट शायद रिपीटेड है यार, ये मैं एडिटिंग करते वक्त मैंने शायद दस सेकंड पहले देखा था। हाँ, ये प्रॉब्लम और अच्छे से विस्तार में समझाता हूँ। चलिए देखिए, मैंने आप लोगों को बताया था एक Match Frame. अगर आपको पता करना हो कि आ, मेरी ये जो क्लिप है, मान लीजिए ये क्लिप है, ये मेरी सोर्स विंडो के अंदर अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ, अगर मैं एफ दबाता हूँ, अगर मैं एफ दबाता हूँ तो देखिए मुझे ये क्लिप पूरी सोर्स विंडो के अंदर दिख जाती है। और अगर ये मेरी ट्रिम्ड है, अगर ये मान लीजिए मेरी क्लिप आ, ऐसे ट्रिम्ड है और अगर मैं अब एफ दबाता हूँ तो मुझे in and point, in out point के साथ दिखती है कि क्लिप तो आपकी इतनी लंबी है पर आपने जो टाइमलाइन पे यूज़ किया हुआ है वो सिर्फ इतना पार्ट यूज़ किया हुआ है। ये मुझे दिखाता था कि यहाँ से आप कैसे चेक कर सकते हो कि आपकी सोर्स पैनल के अंदर आपने जो क्लिप का कौन कितना पार्ट यूज़ किया हुआ है। दूसरा, अगर आप राइट इस क्लिक के ऊपर क्लिप के ऊपर राइट क्लिक करके आप नीचे जाते हो इधर और आप देखते हो रिवील इन प्रोजेक्ट, तो आपको ये भी दिख जाता है कि प्रोजेक्ट विंडो के अंदर, प्रोजेक्ट पैनल के अंदर ये क्लिप पड़ी कहाँ पर है, ये रही, ठीक है, ये भी दिख जाता है। दूसरा एक चीज़ और है, राइट क्लिक करिए, नीचे जाइए और आपको ये भी दिख जाता है कि ये एक्सप्लोरर मेरे पीसी में कहाँ पड़ी हुई है। देखिए पीसी में यहाँ पड़ी हुई है, ये भी दिख जाता है। पर मुझे ये देखना है कि मान लीजिए यही क्लिप है, ये क्लिप है, ये मेरी टाइमलाइन के ऊपर कहाँ यूज़ हुई है और कितनी बार यूज़ हुई है, क्योंकि आपकी टाइमलाइन तो मान लीजिए ऐसी है, बहुत लंबी है। अब आपको नहीं पता कि ये क्लिप मेरी, ये वाली क्लिप है मेरी टाइमलाइन के ऊपर कहाँ यूज़ हुई है, क्योंकि बहुत सारे शॉर्ट्स होते हैं, बहुत सारी क्लिप्स होती हैं, तो आपको नहीं पता, तो या तो पूरी आप टाइमलाइन चेक करोगे, आप पूरी टाइमलाइन चेक करोगे या तो, या फिर एक ईजी तरीका है वो मैं बताता हूँ। यहाँ से आप जब यहाँ पर देखते हो उसको बोला जाता है Match Frame. आप फ्रेम को मैच करते हो, ये देखिए मैं एफ दबाऊंगा तो मुझे ये दिखा रहा है कि आपने ये क्लिप का इतना पार्ट अपने टाइमलाइन के ऊपर, ये इसके ये क्लिप वो है, आप इसको बोलते हो Match Frame. अभी जो मैं बता रहा हूँ आपको वो है reverse match frame. Reverse match frame बहुत बेनिफिशियल होता है जब आपको पता नहीं होता कि मैंने ये क्लिप टाइमलाइन के ऊपर कहाँ यूज़ करी है और यूज़ करी भी है कि नहीं करी है। इस क्लिप को मैं खोलूँगा सोर्स विंडो के अंदर। ये मैंने सोर्स विंडो के अंदर खोली, मैं इसके पहले इन आउट पॉइंट हटा देता हूँ, ठीक है। अब मैं इस फ्रेम के ऊपर हूँ, ये जो फ्रेम है ना, ये देखिए प्ले हेड जो है ये मेरा इस फ्रेम के ऊपर है। अब मैं दबाता हूँ शिफ्ट और आप मेरा शॉर्टकट देखिए शिफ्ट और आर, तो देखिए मुझे ये जो फ्रेम था, ये वाला जो फ्रेम है, मुझे प्ले हेड उस फ्रेम के ऊपर लेके चला गया और मुझे पता चल गया कि अच्छा मेरी क्लिप यहाँ यूज़ हुई है, ठीक है। अगर मैं एक बार और शिफ्ट आर करता हूँ तो मुझे दूसरी दिखाएगा कि आपने यहाँ भी यूज़ किया है, एक बार और आपने यहाँ भी यूज़ किया है, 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 और फिर वापस कहाँ यूज़ किया। तो आप देख सकते हो कि मैंने ये फ्रेम अपनी सीक्वेंस के ऊपर, अपने टाइमलाइन के ऊपर कितनी बार यूज़ किया और कहाँ यूज़ किया है। दूसरा एक बार चेक करते हैं इसके अंदर और कोई क्लिप है क्या। चलिए ये वाली जो है इसके अंदर ये है, ये बंदे की, ठीक है। आ, अभी मैं इसको हटा देता हूँ, मुझे पता है एक्चुअली ये वाली क्लिप है। मैंने इसको खोला और मैंने बोला कि मेरे को देख के बताओ कि ये वाला फ्रेम मैंने कहीं अपनी टाइमलाइन के ऊपर यूज़ किया है। तो मैंने शिफ्ट आर किया तो उसने बोला हाँ जी आपने इस क्लिप के अंदर यहाँ यूज़ किया। दोबारा शिफ्ट आर दबाऊंगा तो मुझे कहीं नहीं लेके जा रहा, मतलब ये मैंने अपनी इस टाइमलाइन के ऊपर सिर्फ यहाँ यूज़ किया है। और यकीन मानिए ये काम आएगा आपको। बहुत सारी क्लिप्स होती हैं, आप बिन्स बना लेते हो और कई बार ऐसा होता है कि आप बिन वाइज आप एडिटिंग कर रहे हो, एक बिन को पकड़ा उसका सीक्वेंस बना लिया, चलिए मान लीजिए, अब पता नहीं होता, कई बार आप एक क्लिप उठा के दूसरे बिन में डाल देते हो, सुबह का शॉट है वो इवनिंग वाले में डाल दिया और आपने उस बिन को पूरा कॉपी पेस्ट करके सॉरी मूव करके टाइमलाइन के ऊपर ले लिया। होता है, ये प्रॉब्लम आता है और ये प्रॉब्लम एक्चुअली मैंने फेस भी बहुत किया है, बहुत ज़्यादा, कि उठाते वक्त आप टाइमलाइन के ऊपर डाल तो देते हो, कोई क्लिप रह जाती है तो उससे आप पता कर सकते हो कि मैंने ये ऐसा और रिपीट तो नहीं कर दिया कहीं। थोड़ा डाउट आया यार शायद ये मैं यूज़ कर चुका हूँ, तो ये वो जो डाउट्स हैं उसको आप ख़त्म कर सकते हो REVERse Match Frame से। इसका एक शॉर्टकट जो मैंने बताया शिफ्ट आर, वो आपको इधर भी दिखेगा। आप सीक्वेंस में जाएंगे <clears throat> तो देखिए मैं इस सोर्स विंडो में के अंदर जाता हूँ, ये सॉरी सॉरी <laughs> ये गया मैं यहाँ पे, ये आया reverse match frame, shift R, match frame F होता है और REVERse Match Frame होता है शिफ्ट आर. तो ये आपको हेल्प करेगा प्रोजेक्ट विंडो की कोई क्लिप आपके टाइमलाइन में कहाँ यूज़ हुई है, कितनी बार यूज़ हुई है उससे। और Match Frame आपको बताता है कि आपने सोर्स फाइल का सोर्स फाइल ओपन कर देता है और दिखाता है कि आपने सोर्स फाइल में से इन आउट पॉइंट दिखाएगा कि आपने क्लिप का इतना पार्ट यूज़ किया। ऊपर से एक चीज़ और मैंने आपको दिखाई कि आप उस पर राइट क्लिक करके रिवील इन प्रोजेक्ट, वो फाइल को, क्लिप को प्रोजेक्ट में भी देख सकते हो कि प्रोजेक्ट में कहाँ पड़ी है। इवन अपने ब्राउज़र मतलब या फिर अपने पीसी में या अपने लैपटॉप में भी आप देख सकते हो लोकल डायरेक्टरी के अंदर वो मैंने इमेज कहाँ से क्लिप कहाँ से इंपोर्ट कर रखी है। तो ये बेनिफिशियल है आपके काम, आज नहीं तो छः महीने बाद आएगा ही आएगा, मुझे पता है। मानो मानो इससे मैंने आपका काफ़ी समय बचा लिया है, मैं भी जानता हूँ और आप लोग भी जान गए होंगे। आशा करता हूँ आपको क्लास अच्छा लगा हो, कुछ नया जाना हो आज। Subscribe, like and comments. Okay, bye bye, मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में।